Everyone, my name is Adarsh Mishra and आप देख रहे हैं यूथ नेशन कोडर्स। आज हम लोग बात करने वाले हैं अपने leetcode पे minimum depth of binary tree नाम के क्वेश्चन के बारे में। तो क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है कि आपको एक binary tree दिया होगा, आपको फाइंड करना है मिनिमम डेप्थ। तो मिनिमम डेप्थ क्या होती है? मिनिमम डेप्थ जो है वो नंबर ऑफ नोड्स होते हैं along the shortest path, root से लेके लीफ नोड तक का। जैसे कि एग्जांपल अगर मैं आपको ये वाला ट्री दिखाऊं तो यहाँ पे आपको एक पाथ क्या नज़र आ रहा है, मैं कहता हूँ यहाँ पे एक पाथ आपका है कि थ्री से आप नाइन पे जा रहे हो। अच्छा, दूसरा पाथ क्या नज़र आ रहा है, मैं कहता हूँ थ्री से मैं ट्वेंटी पे आया और फिर इसके बाद मैं फिफ्टीन पे चला गया। एक और पाथ नज़र आ रहा है, थ्री से मैं ट्वेंटी पे जा सकता हूँ और फिर इसके बाद मैं सेवन पे जा सकता हूँ। तो इसमें से मिनिमम पाथ कौन सा है, मतलब जहाँ से मैं रूट से लेके लीफ तक के नोड पे बहुत जल्दी पहुँच जाऊँ, तो वो ये वाला पाथ है कि मुझे दो बार ट्रैवल करना पड़ेगा। पहले मुझे रूट पे आना पड़ेगा और फिर उसके बाद मैं इसके लीफ नोड पे चला जाऊँगा। तो मुझे दो बार करना पड़ेगा वैल्यूज़ और दो बार में मुझे आंसर मिल जाएगा। अच्छा, ये जो मैंने अपने यहाँ पे दिमाग लगाया तो मैंने आंखों से देख देख के सॉल्व कर लिया खटाखट, बट यहाँ पे और भी तो कुछ सीन हो सकता है ना। हमें कंप्यूटर से काम करवाना है तो हमें कुछ लॉजिक लगाना पड़ेगा। यहाँ पे लॉजिक क्या कहता है, देखो मैं कहता हूँ अगर मैं इस नोड पे हूँ, ठीक है, अगर मैं इस नोड पे पर्टिकुलर हूँ तो इस नोड की डेप्थ क्या होगी। अब भाई किसी भी नोड पे आप हैं तो उसको हम एक नोड तो काउंट करेंगे ना, तो आप किसी भी नोड पे हो तो वो उसकी डेप्थ वन तो होगी, ठीक है। अच्छा, इसकी अगर डेप्थ वन है तो मैं कह देता हूँ, अगर मुझे किसी ने बोला कि ऐसा करो आदर्श कि ये जो पर्टिकुलर नोड है इसकी डेप्थ निकालनी है, तो इसकी डेप्थ क्या होगी, यहाँ पे मुझे आंसर पता है, आंसर इसका दो आएगा, ठीक है, बट ये निकालेंगे कैसे। तो मैंने कहा भाई उस पर्टिकुलर नोड की डेप्थ क्या है, उसकी वन है, क्योंकि वो खुद एक नोड है, उसको तो हमें चलना ही पड़ेगा। अच्छा, कोई ऐसा हमें बंदा बना के दे दो कि जो उसके लेफ्ट साइड से और जो उसके राइट साइड की डेप्थ निकाल के हमें बता दे क्या है। तो जो लेफ्ट साइड की डेप्थ होगी और जो राइट साइड की डेप्थ होगी, इसमें जो मिनिमम डेप्थ होगी हम उसको रख लेंगे, ऐसा कुछ हम सोच रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग आ गए लेफ्ट साइड पे। लेफ्ट साइड पे है तो यहाँ पे देखा भाई इस नोड ने, अब हमें इस नोड की डेप्थ निकालनी है, तो इस नोड की डेप्थ क्या होगी, इसकी खुद की डेप्थ तो वन होगी। वन मैं इसलिए कह रहा हूँ कि भाई ये एक नोड है तो हम इस पर तो हमें अगर आना है तो इस पर तो हमें चलना ही पड़ेगा ना, इसके ऊपर से गुजरना ही पड़ेगा। तो मैंने कह दिया भाई इसकी डेप्थ तो वन होगी ही। अच्छा, इसके लेफ्ट में तो कुछ नहीं है और इसके राइट में भी कुछ नहीं है, इसका मतलब ये नोड कैसा है, ये नोड हमारा लीफ नोड है। लीफ नोड वो नोड होते हैं जिनके लेफ्ट और राइट साइड पे कोई भी सब ट्री नहीं होता है। तो अगर ऐसी सिचुएशन है तो अगर हम किसी लीफ नोड पे फंस जाते हैं आके, तो लीफ नोड, अब भाई उसके पेरेंट ने क्या कहा है, पेरेंट पेरेंट ने बोला कि भाई ऐसा करो हमें लेफ्ट साइड से जो है हमें वो वैल्यू निकाल के लाओ जो जो हमारी डेप्थ होगी हमें वो निकाल के लाओ। तो इसका अगर ये लीफ नोड है तो इसका इसकी डेप्थ वन है, जानता है कि भाई एक ही हम नीचे जा सकते हैं, मतलब इस अगर हम थ्री पे हैं तो थ्री से हम एक ही कदम नीचे आ सकते हैं क्योंकि हम खुद क्या हैं, एक लीफ नोड है। अगर इसके नीचे और भी नोड होते तो हम उसके नीचे भी जा सकते थे ना, बट ऐसा तो पॉसिबल नहीं है अपने केस में, ये तो पॉसिबल नहीं है। तो इसका मतलब अगर हम किसी लीफ नोड पे हैं तो वो अपने पेरेंट को क्या रिटर्न कर देगा, वन रिटर्न कर देगा कि भाई मैक्सिमम हम यहाँ पे एक कदम और नीचे आ सकते हो, तुम इससे ज़्यादा नहीं आओगे। तो इसने पेरेंट को बता दिया कि मैक्सिमम एक कदम नीचे आओगे, ठीक है। तो पेरेंट को लेफ्ट साइड से आंसर क्या मिल गया कि लेफ्ट साइड पे जो डेप्थ है वो एक कदम और नीचे जा सकते हैं, बस इससे ज़्यादा नहीं जा सकते हैं। अच्छा, तो पेरेंट ने कहा लेफ्ट साइड से वैल्यू मिली गई, क्यों ना राइट साइड को पता करा जाए। तो पेरेंट ने कहा अच्छा ट्वेंटी, चलो बताओ बेटा कि तुम्हारी डेप्थ कितनी है। तो ट्वेंटी ने कहा कि भाई मेरी खुद की डेप्थ तो वन है, क्योंकि अगर तुम्हें मुझसे गुजरना है तो मेरी वैल्यू वन तो हो ही जाएगी, ठीक है, मतलब तुम्हें एक कदम तो नीचे आना ही पड़ेगा। तो ट्वेंटी ने कहा रुको मैं अपने बच्चों से पूछ लेता हूँ। तो इसने देखा कि इसके लेफ्ट में भी एक चाइल्ड है और इसके राइट में भी चाइल्ड है। ट्वेंटी ने कहा कि ऐसा करो बच्चों, तुम लोग आपस में पहले वैल्यू पता कर लो कि लेफ्ट साइड पे, ट्वेंटी ने कहा मेरे लेफ्ट साइड पे जो सब ट्री है इसकी क्या डेप्थ है। तो इधर फिफ्टीन पड़ा हुआ था, फिफ्टीन का ना तो लेफ्ट साइड है ना तो राइट साइड, फिफ्टीन का हमारा लीफ नोड है, अगर लीफ नोड है तो वहाँ पे क्या रिटर्न कर दे रहे थे, वन रिटर्न कर रहे थे। तो इसने अपने पेरेंट्स से कह दिया, इसने ट्वेंटी से कह दिया कि पापा मेरे पास वैल्यू सिर्फ वन है, इसका मतलब आप सिर्फ एक कदम नीचे उतर सकते हो। तो ट्वेंटी ने कहा अच्छा ठीक है, हम इधर से एक कदम नीचे उतर जाएंगे। ट्वेंटी ने कहा अच्छा राइट साइड, राइट वाले बच्चे से पूछा कि भाई तुम, तुम तक हम कितने कदम नीचे उतर सकते हैं। तो राइट वाले ने देखा कि भाई वो भी लीफ नोड है, तो उसने बोला पापा अभी आप जो है एक कदम नीचे उतर सकते हो। तो इसने भी वैल्यू क्या दे दी, वन दे दी। अच्छा, अब ट्वेंटी ने देखा भाई ट्वेंटी को क्या करना है, अगर हम किसी नोड पे हैं तो हमें मिनिमम चाहिए ना डेप्थ, कि जहाँ हमें कम से कम चलना पड़े। तो भाई ट्वेंटी ने देखा कि हमें लेफ्ट साइड पे अगर हम जाएंगे तो हमें एक कदम चलना पड़ेगा आंसर की ओर पहुंचने के लिए, और ट्वेंटी ने कहा कि अगर हम राइट साइड जाएंगे तो भी हमें एक कदम चलना पड़ेगा। तो हम ऐसा करते हैं ना, मिनिमम निकाल लेते हैं। मिनिमम किसके बीच में, हमने कहा जो लेफ्ट सब ट्री से हमें आंसर मिलेगा और जो हमें राइट सब ट्री से आंसर मिलेगा, इन दोनों में जो मिनिमम होगा हम उसको पकड़ लेंगे। तो वन और वन, इनमें मिनिमम क्या है, मैंने कहा कोई भी ले लो ना, तो मैंने कहा वन मिनिमम है। अच्छा वन मिनिमम है प्लस ट्वेंटी, ट्वेंटी को खुद भी तो एक इसका उसको पार करना पड़ेगा, तो वन प्लस वन, इसका मतलब ये खुद अगर हम किसी नोड पे हैं और उसके चाइल्ड से हम कोई वैल्यू उठा रहे हैं जो कि मिनिमम है, तो भाई उस चाइल्ड तक तभी तो पहुंचेंगे जब उस नोड से गुजरेंगे, और उस नोड की खुद की वैल्यू भी तो वन होगी ना, समझे। तो ट्वेंटी को वैल्यू क्या मिल गई, टू मिल गई यहाँ से। तो ट्वेंटी ने अपना काम कर दिया। ट्वेंटी का, ट्वेंटी का काम क्या था कि पूरे राइट सब ट्री में, थ्री के राइट सब ट्री में पता करो क्या डेप्थ है। तो थ्री के राइट सब ट्री में आंसर क्या मिल गया, टू मिल गया, यहाँ से टू मिल गया। अच्छा थ्री के लेफ्ट सब ट्री से आंसर हमें वन मिल रहा था, यहाँ से हमें टू मिल गया। अब थ्री देखो देख रहा है, थ्री कह रहा है कि मेरे लेफ्ट साइड पे मुझे एक ही कदम उतरना पड़ेगा आंसर को पाने के लिए, और राइट साइड पे मुझे दो कदम उतरने पड़ेंगे। तो थ्री भी तो दिमागी है, थ्री कह देगा कि भाई मिनिमम बताओ। तो थ्री ने देखा कि मिनिमम तो वन है, तो वन, तो वन जो थ्री को मिल गया, मतलब थ्री समझ गया कि भाई अब जिस जहाँ पे हमें एक कदम उतरना होगा हम उसी को सेलेक्ट करेंगे, वो वाला रास्ता जाएंगे। तो थ्री ने बोला वन को हमने सेलेक्ट कर लिया, तो वन को हमने सेलेक्ट कर लिया, प्लस अगर हमें यहाँ वन एक कदम नीचे उतरना है तो पहले हमें थ्री में भी तो जाना पड़ेगा, और थ्री में जाने के लिए हमें वन में वन ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि हमें थ्री से भी तो गुजरना है ना। तो किसी भी नोड से गुजरोगे तो वन तो ऐड करोगे। तो मेरे ख्याल से अभी आपको कुछ बहुत चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि हमने इस डायग्राम में करा क्या। देखो कि अगर हमारे पास लीफ नोड है जिसका ना तो लेफ्ट साइड पे बच्चा है ना तो राइट साइड पे बच्चा है, तो अपने पेरेंट को क्या रिटर्न कर देगा, वन रिटर्न कर देगा कि भाई मेरे नीचे सिर्फ आप एक कदम आ सकते हो और कहीं नहीं आ सकते हो, ठीक है। अब अच्छा, एक सीन ऐसा भी हो सकता है कि आप किसी ऐसे नोड पे हो जिसके लेफ्ट साइड पे कोई ट्री हो और इसके राइट साइड पे ट्री हो ही ना। तो भाई इस नोड ने अभी अभी तक क्या कर रहे थे कि भाई दोनों साइड पे अभी तक क्या था कि ऐसा ऐसा सीन था कि दोनों साइड पे बच्चे थे, तो अगर इस नोड की डेप्थ निकालनी है तो ये क्या कह रहा था कि इन दोनों लेफ्ट और राइट साइड पे जो हमारे नोड होंगे वो आपस में देख लें कि उनकी क्या जो है डेप्थ है, और उनमें से जो मिनिमम डेप्थ होगी हम उसमें प्लस वन करके अपने पास रख लेंगे। यही ऐसा कुछ चल रहा था सीन। बट ऐसा भी तो सीन हो सकता है कि हम किसी ऐसे नोड में हो जिसका सिर्फ लेफ्ट साइड पे एक चाइल्ड और राइट साइड पे चाइल्ड हो ही ना, तब तब हम क्या करेंगे, हम भाई अब हमें राइट साइड पे नहीं है तो भाई ठीक है, तो लेफ्ट साइड से जो भी डेप्थ मिलेगी, हमें मजबूरी है भाई कि हम अगर इस नोड पे हैं तो हमें रास्ता ही जब एक मिल रहा है तो हमें लेफ्ट साइड पे ही जाना पड़ेगा, तो कोई मिनिमम वाला सीन नहीं बनता है, तो हम लेफ्ट साइड पे चेक कर लेंगे, ठीक है। ऐसा कुछ हमें समझ में आ गया। अच्छा, फिर और क्या हो सकता है, वही सीन है कि अगर हम लेफ्ट साइड पे चेक कर रहे हैं और राइट साइड पे चेक कर रहे हैं, ठीक है, तो ये दोनों अपनी अपनी कुछ हमें डेप्थ देंगे, इन दोनों में हमें मिनिमम सेलेक्ट करना है, तो एक हमारा ये सीन बन गया। तो इसको हम जो है ये सारी चीज़ों को एक साथ मिला के जब कोड पे लिखेंगे तो कोड कैसा बन जाएगा आपको मैं ये दिखाता हूँ। देखो देखो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे क्लास ट्री नोड दी गई है, मतलब वही नहीं कंस्ट्रक्टर यहाँ पे है, वैल्यू जीरो है, लेफ्ट और राइट साइड उसका नन हो जाएगी। तो आपको नोड बनाने के लिए इतना दिया गया। मेरे ख्याल से आपने ऊप्स वाली प्लेलिस्ट देखी होगी तो वहाँ पे आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि हम लोगों ने कैसे एक क्लास का स्ट्रक्चर डिफाइन करते हैं। तो मैं इस पर नहीं आ रहा हूँ, मैं सीधा कोड पर आता हूँ कि आपको जो फंक्शन वहाँ पर रियल में बनाना है। तो मैंने क्या करा, मिन डेप्थ नाम का मैंने एक फंक्शन वहाँ पे मतलब ऑलरेडी प्रोवाइडेड है, जहाँ पे आपको रूट दिया गया है उस पर्टिकुलर ट्री का, ठीक है। तो एक ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि आपका रूट एग्जिस्ट ही ना करता हो, आपका कोई ट्री ही ना हो, तो उस केस में रूट की वैल्यू क्या होगी, नन होगी। तो मैंने कहा अगर ऐसा कुछ है तो रिटर्न कर देना जीरो। अच्छा, अगर ऐसा कुछ नहीं है तब, तो मैंने कहा एक मैंने चेक नाम का बंदा ऑलरेडी बना रखा है जो मुझसे रूट की वैल्यू लेगा और मुझे मिनिमम डेप्थ निकाल के देगा, और वो जो मिनिमम डेप्थ होगी उसको मैं रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। अब वो चेक नाम का बंदा यहाँ पे था, मतलब एक फंक्शन बना दिया मैंने। आप चाहो तो मिन डेप्थ को भी कॉल कर सकते हो, सेल्फ डॉट मिन डेप्थ करके, बट मैंने चेक नाम का स्पेशली अलग से बना दिया अपनी आसानी के लिए, ठीक है। तो इसने क्या करा, इसने रूट वैल्यू ली। अब देखो सबसे पहले तो हमें ये चेक करना पड़ेगा ना कि कहीं हम लीफ नोड पे तो नहीं है। तो अगर रूट डॉट लेफ्ट नन है और रूट का राइट नन है, मतलब हम लोग लीफ नोड पे ना उसके लेफ्ट में बच्चा ना तो उसके राइट में बच्चा, तो उसके इसमें वो रिटर्न कर दे वन, सिंपल है, ये तो समझ में आ गया होगा। फिर इधर आओ, हो सकता है कि उसके लेफ्ट में कुछ सब ट्री हो, मतलब हम किसी ऐसे रूट ऐसे नोड पे हैं जिसके लेफ्ट साइड पे तो कुछ है, कुछ और नोड्स हो सकते हैं, बट इसके राइट साइड पे वो नोड ना हो, एंड रूट का right is equal to equal to none. अगर ऐसी सिचुएशन है तो हम कह देंगे ऐसा करो चेक, तुम ऐसी सिचुएशन अगर कहीं फंसे तो ऐसा करना तुम लेफ्ट साइड पे ही चेक करना। तो मैंने कहा चेक करो रूट का लेफ्ट और जो भी आंसर मिले वो हमें दे देना, और उसमें हम प्लस वन बाद में कर लेंगे, सिंपल है, और उसको हम रिटर्न कर देंगे। अच्छा, ऐसा सिचुएशन नहीं तो हो सकता है कि मैं ऐसे नोड पे हूँ जिसका राइट साइड पे कोई सब ट्री हो और लेफ्ट साइड पे ना हो, तब तो तब क्या करना है कि अगर रूट का लेफ्ट अगर नन हो और रूट का राइट नहीं इक्वल है नन के, मतलब रूट के राइट में कुछ पड़ा हुआ है, अगर ऐसा है तो हम लोग क्या करेंगे, हम कह देंगे चेक ऐसा करो तुम रूट के राइट साइड से हमें बताओ कि राइट साइड पे क्या डेप्थ आ रही है, और जो भी आए उसमें हम प्लस वन कर देंगे, सिंपल है, ये भी समझ में आ गया होगा। अच्छा, अगर इन सब में ऊपर ऊपर की तीन कंडीशन मैच नहीं कर रही, मतलब हम ऐसे नोड पे हैं जिसका लेफ्ट में भी कुछ पड़ा हुआ है, जिसके राइट में भी कुछ पड़ा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे सिंपल सा उस पर्टिकुलर नोड के लेफ्ट वाले जो सब ट्री है उस पर हम कह देंगे डेप्थ पता करो पहले, उसके बाद कुछ करेंगे। भाई हम लोग ऊपर भी कर रहे थे, तो हमने क्या करा, चेक ऐसा करो कि अगर उसके दोनों बच्चे हैं तो रूट का लेफ्ट चेक कर लो कि रूट के लेफ्ट से क्या आंसर आने वाला है, फिर रूट के राइट से चेक कर लो वहाँ से क्या आंसर आने वाला है। अब इन दोनों से जो भी आंसर आएगा उसमें हमें मिनिमम निकालना है। तो मैंने कहा इन दोनों का जो भी आंसर होगा उसका मिनिमम निकालो और उसको कहीं रख लो, और मिनिमम आ गया। मान लो यहाँ से आंसर मिल रहा था लेफ्ट साइड से दो है और राइट साइड से वन है, तो पक्का है कि वो वन वाले को चूज़ करेगा क्योंकि उसको मिनिमम डेप्थ चाहिए, वो कम से कम चलना चाहता है। तो वो जो है ये समझ गया कि हाँ भाई अगर मैं राइट साइड पे जाऊँगा तो मुझे एक कदम नीचे और उतरना है, मुझे आंसर मिल जाएगा। बट राइट साइड पे जाने से पहले इसको खुद पे तो चलना पड़ेगा ना, जब खुद पे चलेंगे तो इसकी खुद की वैल्यू क्या होगी, वन होगी, तो वन हमें ऐड भी करना है, इसलिए हमने रिटर्न क्या करा है, एम प्लस वन रिटर्न करा है। तो मेरे ख्याल से अभी आपको पूरा कोड समझ में आ गया होगा कि हम लोगों ने यहाँ पे क्या करा हुआ है एग्जैक्टली। ठीक है, कोड बहुत ही ज़्यादा आसान है। ठीक है, मैंने सारे केसेस को आपको बताया हुआ है और इसको डायग्राम से एक बार समझाया भी हुआ है। मेरे ख्याल से अगर आप एक बार ए, ए, एक कोई ड्राई रन कर लोगे किसी कोड का तो मेरे ख्याल से ज़्यादा समझ में आपको एक बार आ जाएगा। बाकी अगर आप उसको ट्री बना के देखोगे ना तो रियल में ये चीज़ें ट्री बनाकर ही समझ में आती हैं और तभी आपको पूरा मतलब नज़र आएगा, आपको दिखेगा कि हाँ भाई कैसे बनती वैल्यूज हमें नज़र आ रही हैं। इसका सेम मैंने वर्जन एक बताया है maximum depth of a binary tree, तो उसमें हम लोग सिंपली कुछ चेंजेस नहीं है, बस यहाँ पे मिन की जगह क्या कर देंगे, मैक्स कर देंगे, सिंपल सा है, बाकी कोई रत्ती भर चेंज नहीं है। ठीक है, तो मेरे ख्याल से अभी आपको पूरा कोड समझ में यहाँ पे आ गया होगा।